Hello dear student, myself Pankaj, fun with funeria में आपका स्वागत है। सो स्टूडेंट, आज अपन बात करने वाले हैं class 12 के चैप्टर नंबर 1 के बारे में, जिसका नाम है reproduction In organism. तो देखिए स्टूडेंट, ये जो आपका चैप्टर है वो CBSE के जो स्टूडेंट है 12th class के, उनके लिए भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और RBSE के जो स्टूडेंट है उनके लिए भी इंपॉर्टेंट है, because यहाँ पर जो आपके सिलेबस में NCERT को इस साल इंक्लूड कर दिया गया है। सो CBSE के लिए भी ये कॉमन टॉपिक है और आपका RBSE के लिए भी ये कॉमन टॉपिक है। ओके स्टूडेंट, तो स्टार्ट करते हैं अपना आज का chapter reproduction in organism. So student, reproduction in organism के अंदर अपन पहले बात करेंगे कि life span क्या होता है, कि बेसिकली जो आपका एक ऑर्गेनिज्म है उसके अंदर किस तरीके से आपका एक पर्टिकुलर life span है वो कवर किया जाता है और उसके साथ वहाँ पर जो रिप्रोडक्शन है वो कैसे देखने को मिलता है। यहाँ पर अपन जानेंगे रिप्रोडक्शन के बारे में कि रिप्रोडक्शन क्या होता है, किस टाइप का होता है रिप्रोडक्शन, अपन जानेंगे। सो स्टूडेंट, बिना टाइम गवाए स्टार्ट करते हैं आज का अपना नया टॉपिक। सो स्टूडेंट, सबसे पहले देखते हैं life span क्या होता है। सो स्टूडेंट, life span का मतलब क्या होता है? The time period from birth to natural death. इसका मतलब क्या है कि कोई भी ऑर्गेनिज्म जिसका बर्थ हुआ है तो उसकी बर्थ से लेकर उसकी नेचुरल डेथ तक का जो टाइम पीरियड होता है उसे अपन क्या बोलते हैं? life span बोलते हैं। तो what is the life span? Time period from birth to natural death is called life span. So student, हर एक ऑर्गेनिज्म का एक पर्टिकुलर life span होता है, किसी का ज़्यादा होता है और किसी का कम होता है। यहाँ पर कुछ अपन एग्जाम्पल देखने वाले हैं जिसके अंदर हम हर एक जो ऑर्गेनिज्म है उसके जो life span है उसके बारे में जानेंगे। तो स्टूडेंट, बात करते हैं सबसे पहले बटरफ्लाई की। तो जो बटरफ्लाई होता है उसका life span कितना होता है? 1 to 2 week, यानी कि 1 से 2 वीक के अंदर वो अपना कंप्लीटली लाइफ साइकिल खत्म कर लेते हैं, कंप्लीट कर लेते हैं और उसके बाद क्या करते हैं, ये डाई हो जाते हैं, मर जाते हैं। इसके बाद आपका आता है पैरेट। पैरेट का life span क्या होता है आपका? 140 ईयर का। कितना होता है? 140 ईयर का। नेक्स्ट अपन देखते हैं राइस प्लांट। राइस प्लांट जो होते हैं उनका life span कितना होता है? तो उनका life span 4 मंथ का होता है। कितना होता है? 4 मंथ का। इसी के साथ बेनियन ट्री का अगर अपन देखें तो एवरेज बेनियन ट्री का जो life span होता है वो कितना होता है? 300 to 500 year का इनका life span होता है। क्रो जो होते हैं आपके, जिसका साइंटिफिक नेम क्या है याद रख लेना, इसका साइंटिफिक नेम है कार्वस कार्वस। क्या है? कार्वस कार्वस। तो क्रो का जो आपका life span होता है वो कितने साल का होता है? 15 ईयर का। कितने साल का? 15 ईयर का। नेक्स्ट अगर अपन देखें तो मैंगो जो होता है, मैंगो जो ट्री होता है आपका, मैंगो ट्री का जो life span होता है वो कितना होता है आपका 200 ईयर का। इसके अलावा अगर अपन इसमें देखें तो जो आपका पी प्लांट है, क्या होता है, पी प्लांट, उसका कितना होता है सभी को पता है, 1 ईयर का इसका क्या होता है, life span होता है। 1 ईयर का क्या होता है, life span होता है। और इसको स्टूडेंट ये बातें थी आपके life span के बारे में। अब देखिए जो ऑर्गेनिज्म होते हैं वो अपने पूरे लाइफ साइकिल में कौन कौन से फेजेस से गुजरते हैं उसके बारे में अपन अब जानेंगे। सो स्टूडेंट इसको आप पॉज करके वीडियो को नोट कर सकते हैं। सो स्टूडेंट अब अपन बात करेंगे कि जो एक पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म जो होता है वो आपका अपनी कंप्लीट लाइफ साइकिल के दौरान, अपने कंप्लीट life span के दौरान किस किस फेजेस से गुजरता है उसके बारे में अपन बात करेंगे। तो देखिए स्टूडेंट कोई भी पर्टिकुलर जो ऑर्गेनिज्म है, जैसे कि अपन ह्यूमन की बात कर लें तो ह्यूमन के अंदर वो जो ह्यूमन है वो अपने पूरे लाइफ साइकिल में किस किस फेज से गुजरता है उसके बारे में अपन जानेंगे। के अंदर सबसे पहले क्या होगा, उसका बर्थ होगा, यानी हर एक ऑर्गेनिज्म जो होता है वो क्या करता है, जन्म लेता है। बर्थ लेने के बाद उसका कौन सा फेज आता है, जुवेनाइल फेज। क्या आता है उसका, जुवेनाइल फेज। ये अपन बात करेंगे सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के अंदर, जुवेनाइल फेज। जुवेनाइल फेज का मतलब होता है कि ये इसमें क्या होते हैं, रिप्रोडक्टिवली इनएक्टिव होते हैं। क्या होते हैं, रिप्रोडक्टिवली इनएक्टिव। तो बेसिकली क्या होता है कि अगर कोई ऑर्गेनिज्म रिप्रोडक्टिवली क्या है, इनएक्टिव है, तो इस फेज को अपन क्या बोलते हैं, जुवेनाइल फेज बोलते हैं। यानी वो बड़ा तो हो चुका है लेकिन अभी तक उसके क्या नहीं हुए, गोनाड्स जो है उसके वो डेवलप नहीं हुए, यानी रिप्रोडक्शनली वो क्या नहीं हुआ, एक्टिव नहीं हुआ, यानी वो क्या नहीं कर सकता, रिप्रोडक्शन नहीं कर सकता, इसलिए इसको अपन क्या बोलते हैं, जुवेनाइल फेज बोलते हैं। तो जुवेनाइल फेज का आप मतलब समझ सकते हो कि जुवेनाइल फेज के अंदर क्या होता है, कोई भी ऑर्गेनिज्म बेसिकली क्या होता है, रिप्रोडक्टिवली इनएक्टिव होता है। तो रिप्रोडक्शन भी कैसा देखने को मिलेगा यहाँ पर, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। तो सेक्सुअली वो क्या होगा, रिप्रोडक्शन नहीं कर सकता, ठीक है जी, क्योंकि अपन ह्यूमन में बात करें तो सीधा सा अपन बात करेंगे कि भाई रिप्रोडक्टिवली ये क्या होते हैं, इनएक्टिव होते हैं। इसके बाद अगर अपन बात करें जुवेनाइल फेज के बाद ये किसके अंदर जाएगा, जुवेनाइल फेज के बाद आपका जो फेज आता है वो आता है रिप्रोडक्टिव फेज। क्या आता है, reproductive phase. What is the mean of reproductive phase? तो स्टूडेंट यहाँ पर क्या होता है, जो आपका कोई भी पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म है वो अपनी लाइफ साइकिल के दौरान जुवेनाइल फेज से निकलकर किसमें आ जाता है, रिप्रोडक्टिव फेज में आ जाता है, जिसके अंदर क्या होता है, इस फेज के अंदर वो बेसिकली क्या हो जाएगा, रिप्रोडक्टिवली एक्टिव हो जाएगा। क्या हो जाएगा यहाँ पर, रिप्रोडक्टिवली एक्टिव। मतलब क्या, इस चीज का मतलब है कि भाई यहाँ पर क्या हो सकता है, अब इस ऑर्गेनिज्म में रिप्रोडक्शन हो सकता है। तो यहाँ पर इनके गोनाड जो होते हैं वो डेवलप हो जाते हैं और वो डेवलप होकर क्या कर सकते हैं, वो आपका रिप्रोडक्शन की प्रोसेस कंप्लीट कर सकता है। तो स्टूडेंट नेक्स्ट अगर अपन देखें तो रिप्रोडक्शन कंप्लीट हो गया आपका, भाई रिप्रोडक्शन एक्टिव हो चुका है, रिप्रोडक्टिव वो एक्टिव है, इसका मतलब क्या कर सकता है, वो गैमेट्स प्रोड्यूस कर सकता है। इसके बाद होता है एजिंग। क्या होता है आपका, एजिंग।
तो एजिंग का मतलब है कि आप हर साल क्या करते हो, आप एज करते हो। एज का मतलब जैसे मान लो आप लोग अगर क्या हो, जैसे मान लो अभी आप लोग 17 के हो, 16 को हो, 17 के हो लाइक, तो आप नेक्स्ट ईयर कितने हो जाए, जैसे मान लो कोई बंदा अगर 16 का है तो वो नेक्स्ट ईयर कितने का हो जाएगा, 17 का हो जाएगा। उससे अगले साल क्या होगा, 18 का हो जाएगा, उससे अगले साल 19 का हो जाएगा। तो मेरे को एक बात बताओ, यहाँ पर क्या आपकी जो एज है वो इंक्रीज नहीं हो रही? हो रही। सीधी सी बात है, आप क्या हो रहे हो, आप लोग एजिंग कर रहे हो, ठीक है। तो यहाँ पर एजिंग के बाद क्या आता है, एजिंग के बाद आता है सेनेसेंस। क्या आता है, सेनेसेंस। सेनेसेंस का मतलब क्या है भाई, क्या हो जाएगा आपका वो जो ह्यूमन है वो बेसिकली क्या हो जाएगा, इनएक्टिव हो जाएगा। कैसे इनएक्टिव हो जाएगा? यहाँ पर आपका सेनेसेंस से मतलब है, सीधी सी बात है, यहाँ पर क्या होता है, रिप्रोडक्शनली क्या हो जाएगा, वो इनएक्टिव हो जाएगा। तो यहां पर क्या होता है, यहां पर रिप्रोडक्शन बंद हो जाता है। सेनेसेंस के अंदर रिप्रोडक्शन क्या हो जाता है, स्टॉप हो जाता है, जिसके कारण क्या होगा, यहां पर गैमेट जो होंगे वो नहीं बनेंगे और यहां पर क्या नहीं हो सकता, रिप्रोडक्शन नहीं हो सकता। और फाइनली क्या हो जाती है, फाइनली उस बंदे की डेथ हो जाती है। तो पूरे लाइफ साइकिल के दौरान ये फेजेस जो होते हैं वो ह्यूमन के अंदर देखने को मिलते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा इस चैनल को शेयर करें।